हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ABC classes by Rajan Verma. Sanskrit central university, दोस्तों संस्कृत सेंट्रल यूनिवर्सिटी का फॉर्म आया था आपका LDC के लिए, ठीक है, जिसमें तेईस पोस्ट थे। तो आप सभी ने वो वीडियो देखा था मेरा, हो सकता है आपने वो फॉर्म भी भरा हो। तो आपको यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट अपडेट देनी है, ये नोटिस पढ़ लीजिए दोस्तों। यहाँ पर आपको बताया गया है the candidates are directed download the admit card for computer based test CBT, ठीक है। कब से? 25, मतलब अब आ, वीडियो जो ये लिंक है, ठीक है ना, admit card download करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आप लोगों का admit card download करने का लिंक ये रहा, ठीक है, और इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पच्चीस एक दो हज़ार तेईस से आप अपना admit card download कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, इसके बाद थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये देखिए date and time of computer based test CBT के लिए। तो यहाँ पर देखिए एक फरवरी एक फरवरी 2023 को LDC का टेस्ट होगा, LDC का सीबीटी होगा, और टाइम क्या है, एक से दो, एक से दो बजे आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है। बाकी ये अदर पोस्ट हैं जैसे कि स्टेनोग्राफर, एमटीएस, ठीक है, तो इनसे आपको मतलब नहीं है, केवल LDC से मतलब है। और स्टेनोग्राफर का कब है, एक तारीख को दस से ग्यारह एग्ज़ाम है, और एक तारीख को LDC का एक से दो एग्ज़ाम है। आगे अगर हम बात करें कि सिलेबस क्या रहेगा दोस्तों, ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए जो स्कीम है आपका सिलेबस, तो यूजेज ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, ठीक है, दस क्वेश्चन दस नंबर का, और हिंदी लैंग्वेज दस क्वेश्चन दस नंबर का, टोटल बीस बीस नंबर हो गया। और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो हो गया, मैथ जो हो गया बीस क्वेश्चन बीस नंबर, और रीजनिंग जो हो गया बीस क्वेश्चन बीस नंबर। तो इस तरीके से बीस और ये चालीस आपका साठ हो गया। कंप्यूटर नॉलेज बीस क्वेश्चन बीस नंबर, और Indian knowledge and Sanskrit literature बीस क्वेश्चन बीस नंबर, टोटल चालीस। इस तरीके से आपके टोटल सौ क्वेश्चन हो गया और सौ नंबर का आपका पेपर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपको बता देते हैं, यहाँ पर देखिए for objective examination twenty minutes of additional time, ठीक है, तो ये टाइम आपको ये, हाँ ठीक है, सिलेबस देख लेते हैं। तो syllabus of paper one CBT, तो सेक्शन ए में यूजेज ऑफ जो आपका इंग्लिश होगा उसमें क्या आएगा, क्लोज टेस्ट होगा और कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट होगा, ठीक है, और जिसको हम फिल इन the blanks भी कहते हैं। और हिंदी में आपका क्लोज टेस्ट और कॉम्प्रिहेंशन टेस्ट होगा। इसके बाद आपका आता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में जितने चैप्टर आपको दिए हैं केवल यहीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके बाहर से कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो number system, square and cube root, average, ratio, proportion, percentage, profit and loss, partnership, interest, time and work, speed, time and distance. तो इतने चैप्टर आपके मैथ के आने हैं। आगे बात करते हैं रीजनिंग एबिलिटी। तो यहाँ पर आप देख लीजिए ये आपका रीजनिंग एबिलिटी का पूरा का पूरा सिलेबस है। और उसके आगे हम बात करें कंप्यूटर नॉलेज, तो कंप्यूटर नॉलेज में आप देख लीजिए ये जितना लिखा है बस उतना ही आपको पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। तो computer basic hardware and software, operating system, networking, internet applications, database, M S office. M S office में आपका एक्सेल भी आ जाएगा और पावर पॉइंट भी आ जाएगा, ठीक है। तो एक्सेल को अच्छे से पढ़ लीजिएगा और M S office programming language, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ना के बराबर, social multimedia and shortcut keys, तो ये सारी चीज़ें आपकी कंप्यूटर में आनी है। इसके बाद बात कर लें इंडियन नॉलेज, ठीक है, Indian knowledge and Sanskrit literature, तो जनरल साइंस आएगा, Indian history, Indian geography, polity, economic, culture and Indian knowledge system, Sanskrit literature, ठीक है। तो ये आपके सब्जेक्ट हो गए, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं स्किल टेस्ट के बारे में। तो यहाँ पर आप देखिए क्या लिखा हुआ है, skill test, computer typing test, syllabus pattern. तो इन स्किल टेस्ट क्या होगा, इंग्लिश का जो होगा 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी जो होगा, संस्कृत नहीं करना होगा आपको, हिंदी जो होगा 30 वर्ड पर मिनट, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ है, टाइम जो है आपका 10 मिनट का है, 35 word per minute and 30 word per minute. English में आपके 10,500 की की डिप्रेशन पर आर, 10,500 की स्ट्रोक होंगे और हिंदी में आपके 9,000 की स्ट्रोक होंगे, ठीक है। और 5 की स्ट्रोक को, 5 की स्ट्रोक को आपका 1 वर्ड माना जाएगा, 5 की स्ट्रोक को एक वर्ड माना जाएगा, ठीक है। चलिए आगे कुछ बचा तो नहीं इसमें, नहीं। तो ये रहा, बस आपको ये पूरी जानकारी देनी थी कि जो आपका एग्ज़ाम डेट है वो आ गया है, ठीक है, एग्ज़ाम डेट आपका आ गया है। Thank you so much, bye bye, take care. आप सभी का समय शुभ हो।